प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। SAIL RSP में उद्योगों में उभरती चुनौतियों पर समस्या समाधान मानसिकता का विकास विषय पर व्यावसायिक वार्ता आयोजित। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र द्वारा परियोजना चरक और सुनैना के माध्यम से पार्श्वांचल समुदाय उच्च गुणवत्ता शल्य चिकित्सा से लाभान्वित। और सेक्टर 20 स्थित इस्पात इंग्लिश मीडियम स्कूल के पूर्व विद्यार्थी अपने व्यक्तित्व को गढ़ने के लिए स्कूल के प्रति कृतज्ञार्थ। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के ज्ञानार्जन एवं विकास विभाग में 16 नवंबर 2024 को उद्योगों में उभरती चुनौतियों पर समस्या समाधान मानसिकता का विकास विषय पर व्यावसायिक वार्ता आयोजित की गई। सत्र की अध्यक्षता महाप्रबंधक आंतरिक लेखा परीक्षा श्री पी के महाराणा ने की। IIT Guwahati technology innovation hub के senior fellow professor Partha Das Gupta अतिथि वक्ता थे। सत्र में विभागाध्यक्षों सहित ई फाइव से ई सेवन ग्रेड के बीच के 50 से अधिक वरिष्ठ अधिकारियों ने भाग लिया। प्रेरक अतिथि वक्ता ने फ्री फ्लो जोन बनाए रखने के महत्व को रेखांकित किया, जहां जिम्मेदारियां किसी के नियत कार्य के साथ सहजता से संरेखित होती हैं। वक्ता ने इस बात पर जोर दिया कि किसी भी कौशल अंतर को पाटने और जिम्मेदारियों के सुचारू निष्पादन को सुनिश्चित करने के लिए व्यक्तियों को समस्या समाधान मानसिकता विकसित करनी चाहिए। सत्र के दौरान साझा किए गए प्रमुख सिद्धांतों में प्राकृतिक पूर्वाग्रहों पर काबू पाने के लिए उत्सुक होना, अनिश्चितताओं को गले लगाने के लिए अपूर्णतावादी दृष्टिकोण अपनाना और स्पष्टता और बेहतर पूर्वानुमान के लिए विविध दृष्टिकोणों को संश्लेषित करने के लिए ड्रैगन फ्लाई आई परिप्रेक्ष्य का लाभ उठाना शामिल था। इसके अलावा वक्ता ने घटित व्यवहार की अवधारणा पेश की, प्रतिभागियों को नवाचार को बढ़ावा देने के लिए सक्रिय रूप से डेटा बनाने और मौजूदा परिकल्पनाओं को चुनौती देने के लिए प्रोत्साहित किया। निर्णय लेने में सामूहिक बुद्धिमत्ता की शक्ति और दिखाओ और बताओ के सिद्धांत में निहित स्पष्ट संचार के महत्व पर भी बल दिया गया। इन अंतर्दृष्टि का उद्देश्य नेताओं को उनकी समस्या समाधान प्रक्रियाओं में अनुकूलनशीलता, सहयोग और रचनात्मकता को बढ़ावा देने के लिए रणनीतियों से लैस करना था। प्रारंभ में सहायक महाप्रबंधक आंतरिक लेखा परीक्षा श्री आशीष कुमार ने सभा का स्वागत किया और कार्यक्रम का समन्वय किया, जबकि श्री महाराणा ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP ने अपनी सीएसआर पहल के तहत परियोजना चरक और परियोजना सुनैना के तहत बीसरा और नुआ गांव के पार्श्वांचल ब्लॉक के आठ लोगों को इस्पात जनरल अस्पताल में निःशुल्क शल्य चिकित्सा उपचार प्रदान किया है। बीसरा और लाठीकटा ब्लॉक के डूमरता और झारबेड़ा गांव में पूर्व नियोजित बहुविषयक चिकित्सा स्वास्थ्य शिविर में इन रोगियों की पहचान की गई थी। श्री विनोद खेस आयु सैंतीस वर्ष, श्री भुवनेश्वर बारिक आयु पचास वर्ष, श्री मंगरा सिंह आयु चौवन वर्ष, श्री शिवा शंकर गंजू आयु उनतालीस वर्ष, श्री भगवान तांती आयु इकसठ वर्ष, श्री संजीव कुमार आयु तेरह वर्ष, श्री मंगल उरांव आयु पैंतालीस वर्ष और श्री माइकल डांग आयु इकसठ वर्ष ने अपनी हर्निया और हाइड्रोसाइकल समस्या का इलाज कराया। अतिरिक्त मुख्य चिकित्सा अधिकारी चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं डॉक्टर मनोज पानीग्रही ने अन्य डॉक्टरों, मेडिकल और पैरामेडिकल स्टाफ के सहयोग से सफल शल्य चिकित्सा को अंजाम दिया। सफल उपचार के बाद मरीजों को नवंबर के दूसरे सप्ताह में छुट्टी दे दी गई। SAIL RSP अपने सीएसआर प्रयासों के माध्यम से ग्रामीणों को मुफ्त में शल्य चिकित्सा उपचार उपलब्ध कराकर स्वस्थ भारत बनाने का हर संभव प्रयास कर रहा है। यह रोगी के संपूर्ण चिकित्सा उपचार और साथ-साथ रोगी और परिचारक दोनों के रहने और खाने का खर्च भी उठाता है। रोगियों को आने जाने का भाड़ा भी दिया जाता है। इस्पात अंग्रेजी माध्यम विद्यालय iems के उन्नीस सौ छियासठ के पूर्व छात्र श्री जयसेन मोदी ने iems के हीरक जयंती समारोह में भाग लेने के दौरान स्कूल की यादों को ताज़ा करते हुए कहा, यह स्कूल एक तीर्थ यात्रा की तरह है। स्कूल से आप जो मूल्य सीखते हैं वह हमेशा आपके साथ रहता है। समारोह में भाग लेने वाले सबसे बुजुर्ग पूर्व छात्र श्री मोदी पोर्टलैंड ओरेगन के सेवानिवृत्त इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, जिन्होंने आखिरी बार उन्नीस सौ बहत्तर में अपने विद्यालय का दौरा किया था और वे फिर से दोबारा यहां आना चाहते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यू जर्सी में चार्टर्ड अकाउंटेंट के तौर पर कार्यरत श्री अनिल आनंद ने कहा, इस स्कूल ने हमें न केवल शिक्षा बल्कि जीवन में सब कुछ करने की नींव रखी है। हम अपने व्यक्तित्व को गढ़ने के लिए स्कूल और शिक्षकों के बेहद आभारी हैं। स्कूल की एक प्यारी याद को साझा करते हुए श्री आनंद ने बताया कि कैसे गलती से उनके हाथ से कुछ लैब उपकरण टूट गए थे, पर उन्हें दंडित करने के बजाय लैब असिस्टेंट श्री सेन ने उन्हें प्यार से कहा कि वे चिंता न करें और उन्हें जाने दें।
उन्होंने कहा, मुझे लगता है कि यह सब इस स्कूल की वजह से है कि हमने यह सब सीखा और इसने हमारी बहुत मदद की है। इस स्कूल के बिना हम अपने जीवन में उस मुकाम पर नहीं पहुंच पाते जहां हम हैं। इन्फोसिस में 20 से अधिक वर्षों के अनुभव वाली एक आईटी क्षेत्र की वरिष्ठ पेशेवर सुश्री कुमारिका मोहंती ने कहा, जीवन में मेरे सामने आने वाली हर परिस्थिति, चाहे वह चुनौतीपूर्ण हो या पुरस्कृत करने वाली, मुझे मेरे स्कूल के दिनों की याद दिलाती है। IEMS ने मेरे करियर को इस तरह से आकार दिया है कि यह आपको हर चुनौती और स्थिति का सामना करने में सक्षम बनाता है और आपको धरातल से जोड़े रखता है। विशेषतः दुनिया भर से 200 से अधिक प्रतिष्ठित पूर्व छात्रों की उपस्थिति में आयोजित भव्य समारोह ने पुरानी यादों, गर्व और खुशी की जीवंत तस्वीर बनाई। आईपीएस डीआईजी पश्चिम रेंज श्री ब्रजेश कुमार राय समापन दिवस यानी 17 नवंबर 2024 को समारोह के मुख्य अतिथि थे। कार्यक्रम की शुरुआत एक भावपूर्ण आह्वान गीत के साथ हुई। इस अवसर पर प्रतिष्ठित गणमान्यों ने स्कूल की 60 वर्षों की उल्लेखनीय यात्रा पर प्रकाश डालते हुए प्रेरक भाषण दिए। कार्यक्रम में IEMS की विरासत पर एक विशेष सत्र भी शामिल था, जिसे नेक्रोलॉजी नामक एक भावपूर्ण खंड में समाहित किया गया, जिसमें शिक्षा और समुदाय निर्माण में संस्थान के योगदान को दर्शाया गया। एक मुख्य आकर्षण सम्मान समारोह था, जहां पूर्व शिक्षकों और उल्लेखनीय गणमान्यों को संस्थान की गौरवपूर्ण इतिहास में उनके अमूल्य योगदान के लिए सम्मानित किया गया। समापन समारोह पूर्व छात्रों द्वारा प्रस्तुत एक आकर्षक सांस्कृतिक कार्यक्रम के साथ अपने चरम पर पहुंच गया। साथ ही पेशेवरों ने अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया और पुरानी यादों को फिर से तरोताजा किया। इसके साथ ही आज के हिंदी समाचारों को यहीं विराम देते हैं।